उत्तर पशियन रेल्वे पर इसस वर्ष नवांबर महाँ तक 667 किलोमेटर ट्रैक का विद्यूतिकरण किया जा चुका है वहीं अब तक 4634 किलोमेटर ट्रैक का विद्यूतिकरण किया गया है 138 जूडी ट्रेनों का संचलन एलेक्ट्रिक से किया जा रहा है उत्तपशिन रेलवे पर परेवरण अनुकुल रेल संचारन के लिए ब्राडगीज लाइनु का विद्यूतिकरन का कारिय तीवरगती के साथ किया जा रहा है उत्तपशिन रेलवे पर वश्ट 2023 और 24 में नवंबर महा तक 667 किलोमेटर ब्राडगीज लाइनु का विद्यूतिकरन का कारिय पूर्ण किया जा चुका है उत्तपशिन रेलवे की मुख्या जनसंपर का दिकारी कैप्टरेंश रशी करण की अनुसार माप्रबंदक अमिताप की कुशल दिशा नेदेशन में उत्तपशिन रेलवे पर विद्यूतिकरन की कारेय तिवरगती से किया जा रहा है प्रयावरान अनुकूल रेल संचालन की दिशा में कदम बढ़ाते हुए उत्तरपशिन रेलवे द्वारा लाइनों का विद्यूतिकरन काफि तिवरगती से किया जा रहा है और इसी करन में उत्तरपशिन रेलवे द्वारा इस वर्ष नवंबर महा तक 666 सर्सर रूट किलोमेटर का विद्यूतिकरन किया जा चुका है हमारे महाप्रबंदक श्री अमिताब के दिशा नेरदेशन और नेत्रितों में इस वर्ष इस काफी फोकस दिया जा रहा है कि रेल लाइनों का विद्यूतिकरन तिवरगती से किया जाए इस तरह से कुल उत्तरपशिम रिल्वे पर 400 सो रूट किलोमेटर से भी अधिक रेल लाइनों का विद्यूतिकरन खेया चुका है और इन सारे विद्यूतिकरन कारे के फ़सुरूप 138 जोडी रेल से हुआओ का संचालन विद्यूत ट्रैक्शन पर हो रहा है विद्यूत जो ये प्रनाली है इसे ना से प्रयावरन अनकूल है इसके अलावा किफाइती भी है और जो है ये एक भर्या मादे हमें जिसे कारण से हम ट्रेनों की स्पीड में भी काफी भरोतरी होती है हमारा पुरा अध्य है कि इस वर्ष 23-24 में जो हमारे बाकी जो मार्ग है उनका विद्यूति करन करके हम एक प्रयावरन अनकूल दिशा में एक नया कदम ठाएं